ओ भाई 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 भाई, मतलब Avatar the way of water गजब का एक्सपीरियंस। मतलब इस मूवी को कोई क्रिटिसाइज करे ना तो उसका कोई मतलब ही नहीं है। उस बंदे ने कल से थिएटर में फिल्म देखना बंद करना चाहिए। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि फिल्म में हर चीज़ें एकदम परफेक्ट है, बट ये फिल्म आपको स्पेसिफिकली थिएटर में जाके ही देखना चाहिए। याद है आपको तीन महीने पहले जब अवतार का वन इन्होंने री रिलीज किया था और थिएटर में रिलीज किया था, तब भी मैंने एक वीडियो बनाया था और सबको ये बताया था कि भाई साहब जाके ये फिल्म थिएटर में एंजॉय करो। उसके बाद the way of water, भाई अगर अवतार ए था तो ये ए प्लस प्लस प्लस, पता नहीं भाई कितने प्लस। भाई फिल्म का जो विजुअल इफेक्ट्स, फिल्म का जो विजुअलाइजेशन किया हुआ है एकदम लाजवाब। सबसे पहली बात आपको एक बात बताऊं, ये फिल्म थ्री डी में बनी है और इसको थ्री डी में ही देखो। इसका रीजन क्या है? क्योंकि भाई साहब जेम्स कैमरून ने ये फिल्म बनाते वक्त पब्लिक को ध्यान में रखा है। आपको एक चीज तो पता ही होगी कि थ्री डी में जब हम फिल्म देखते हैं तो उस फिल्म में हमको ब्राइटनेस की कमी नजर आती है, लेकिन ना अवतार वन में मुझे वो चीज फील हुई ना अवतार टू में। हालांकि एंड में एक सीन है जहां पे एक्चुअली अंधेरा है, बट फिर भी हमको सबकी शक्ल जो है वो क्लियर कट दिख रही है। सीन में हो क्या रहा है ये प्रॉपरली दिख रहा है। यहीं पे ब्लैक पैंथर वकांडा फॉरएवर मुझे बहुत पसंद आई थी, बट मैं एक चीज बता रहा हूँ, वो फिल्म देखते वक्त मेरे आंखों में बहुत ज्यादा तकलीफ हुई थी, क्योंकि उस फिल्म में क्या चल रहा है ये समझ ही नहीं आ रहा था। अभी इस फिल्म की थोड़ी सी प्रॉब्लम जो है वो है मेन स्टोरी। पहली फिल्म में अनऑब्टेनियम के लिए कुछ लड़ाइयाँ चल रही है, इसमें जेक सली के लिए लड़ाई चल रही है। तो भाई जेक सली के लिए इतना सब जो बवाल मचते हुए दिखाया है वो थोड़ा सा आपको फिल्म के एंड में खटकेगा कि बस इतना ही आपको दिखाना था, इसके लिए आपको इतनी बड़ी फिल्म बनानी पड़ी। बट अदरवाइज आप एक फैमिली ड्रामा देखना पसंद करते हो, आप इमोशनल फिल्म देखना पसंद करते हो, तो ये फिल्म के लिए आप जरूर जाइए। और हाँ, एक्शन भाई साहब सेकेंड हाफ तक आपको थोड़ा वेट करना पड़ेगा। सेकेंड हाफ तक फिल्म में एक्शन नहीं है, पूरी जो है ना कहानी में इन लोगों की फैमिली जो है जेक सली और नेत्री, जिनकी फर्स्ट पार्ट में शादी हो चुकी थी, यहाँ पे उनको तीन बच्चे हैं और एक बच्ची है कीली नाम की। अब वो बच्ची किसकी है, उसकी माँ कौन है वो हमें पता चल जाता है फिल्म में, लेकिन उसका बाप कौन है वो इस फिल्म में भी इन्होंने सस्पेंस रखा हुआ है ताकि हम आगे की फिल्म में देखें और हमको तब पता चलेगा कि कीली के पास जो एक्स्ट्राऑर्डिनरी पावर्स है वो क्यों है और वो किसकी बेटी है। बाकी इसके अलावा जो बाकी दो भाई और एक बहन, इनकी जो कहानी है वो इतनी प्यारी लगती है देखते वक्त। कई जगहों पे तो सीन में हमें रोना तक आ जाता है, मतलब ये नहीं कहूंगा कि रोना आ जाता है, बट एक दिल ना भारी हो जाता है वो सीन देखते वक्त, और कहीं पे एक अच्छी फीलिंग भी आती है फिल्म देखते वक्त। और एक्शन इस फिल्म की देखोगे ना तो सेकेंड हाफ में भाई ताबड़तोड़ एक्शन है। फर्स्ट हाफ में आपको अगर आप सिर्फ एक्शन के लिए जा रहे हो तो थोड़ी सी आपको ऐसा लगेगी खींची हुई है, बट सच में बता रहा हूँ पौने तीन घंटे की ब्लैक पैंथर वकांडा फॉरएवर थी, वो देखते वक्त मुझे लंबी लगी, लेकिन ये फिल्म सवा तीन घंटे की फिल्म है लेकिन जरा भी मुझे बोर नहीं की। एंड तक फिल्म देखने में बहुत मजा आया। एक्टिंग की बात करूँ तो यहाँ पे ज्यादातर भार जो है वो वॉइस एक्टिंग पे दिया गया है, क्योंकि इस फिल्म में ज्यादा ह्यूमन कैरेक्टर्स नहीं है। ज्यादातर फिल्म जो है वो आपको विजुअल इफेक्ट्स या जो भी उनका एनिमेशन है वही कैरेक्टर्स देखने को मिलेंगे, लेकिन उनसे जो वॉइस एक्टिंग करवा के ली है भाई साहब बहुत मज़ा आता है। और वो फिल्म्स के कुछ सीन्स जो है ना वो देखते वक्त सही में ऐसा लगता है कि यार हम वहाँ पे हैं और उनकी तकलीफ को, उनकी खुशी को हम महसूस कर लेते हैं। मैं इस फिल्म को दूंगा four out of five star. पाँच स्टार भी देता अगर स्टोरी जो है वो थोड़ी यूनिक बनाने की कोशिश करते तो पांच स्टार देता। ऐसा नहीं कहूंगा कि स्टोरी पकाव है या बोरिंग है, स्टोरी बहुत अच्छी है अपने आप में। अगर अवतार टू एक पहली फिल्म होती तो ये स्टोरी बहुत अच्छी है, लेकिन जब अवतार देखने के बाद आप अवतार टू देखोगे तो थोड़ा सा आपको एक फील होगा। तो ऐसी ही लगभग कहानी फर्स्ट पार्ट की थी। और अगर ये रिव्यू देख के आप अगर फिल्म को देखने जाने का फैसला कर चुके हो और अगर आपने अवतार वन बहुत पहले देखी है या देखी ही नहीं है तो उसके लिए मैंने जस्ट दस मिनट का एक वीडियो बनाया जिसमें पूरी अवतार वन की कहानी एक्सप्लेन की है। उसकी लिंक जो है मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और ऊपर आई बटन में दे दूंगा, तो आप दोनों में से कहीं से भी जाके चेकआउट कर लो वो वीडियो और उसके बाद अवतार टू देखो, ताकि आपको पास्ट में क्या हुआ था वो पता चलेगा, सीक्वल देखने में मजा आएगा।